जय हिंद दोस्तों, welcome back to army by YouTube channel. तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे army Agniveer special model test paper. तो पूरे 50 प्रश्नों का ये आपका मॉडल टेस्ट पेपर रहेगा और अग्निवीर भर्ती से रिलेटेड या फिर कह सकते हैं नए पैटर्न अग्निवीर भर्ती पर ये पूरा का पूरा मॉडल टेस्ट पेपर आपका डिस्कस करेंगे आज हम। और याद रखिएगा अग्निवीर का ये मॉडल टेस्ट पेपर नंबर दो होगा और हर संडे या फिर मंडे को जो है हम अपना टेस्ट डिस्कस करते हैं। इसमें पांच चार आपके सेक्शन होते हैं, सामान्य ज्ञान का यानी जीके का, साइंस का, मैथमेटिक का और रीजनिंग का। जिसमें पैटर्न आपको पता है, पैटर्न चेंज इसमें जरा भी नहीं हुआ है। जिसमें आपके लिए जो टारगेट रहेगा, याद रखना टारगेट आपको इंपॉर्टेंट है, पचास में से आपके लिए जो है पैंतालीस क्वेश्चन का आपके लिए टारगेट रहेगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले आपने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं करा उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको फ्री पीडीएफ यहां की सभी मिल जाएंगी। पहला क्वेश्चन आपके सामने, उससे पहले बता दूं आपके लिए टारगेट जो रहेगा बत्तालीस क्वेश्चन का रहेगा। टाइम आपके लिए जो है मैक्सिमम आपको लेके चलने, कितना टाइम लेके चलना है ये भी इंपॉर्टेंट है। और 1.4 आपकी नेगेटिव मार्किंग होती है। टाइम आपको लेके चलना है हर 50 मिनट, हर टेस्ट के लिए आपको 50 मिनट लेके चलने हैं, ज़्यादा आपको डिटेल में नहीं जाना है। चलिए इसे कर लेते हैं थोड़ी साइड में। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने बोलता है, माफ कीजिएगा दोस्तों अगर आपको आवाज़ थोड़ी सी ऐसी वैसी आ रही हो, माइक लगाना मैं भूल गया था। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, गन्ने से क्या प्राप्त होता है? तो शुगर एंड यार्ड से हमें क्या प्राप्त होता है? चावल, मक्का, चीनी या फिर मसाले। तो गन्ने से हमें क्या प्राप्त होता है? बिल्कुल सही दोस्तों, चीनी यानी शुगर प्राप्त होती है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, किस वर्ष ग्यारह सितंबर को आतंकवादियों ने न्यूयॉर्क के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर को दो हवाई जहाजों से टकरा कर तबाह कर दिया था, जिसे हम किसके नाम से जानते हैं? नौ ग्यारह। किसके नाम से? नौ ग्यारह या फिर ग्यारह नौ, ठीक है। पर हाँ नौ ग्यारह के नाम से जानते हैं क्योंकि जो अमेरिका है वो पहले मंथ अकाउंट करता है, ठीक है, पहले मंथ अकाउंट करता है, उसके बाद डेट अकाउंट करता है। पर इंडिया में पहले डेट आती है फिर आपका मंथ आता है। तो छब्बीस, माफ कीजिए, नाइन इलेवन जो है कौन से वर्ष हुआ था? दो हज़ार तीन में, दो हज़ार दो में, दो हज़ार एक में या फिर दो हज़ार सन में। तो राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? बिल्कुल सही दोस्तों, दो हज़ार सन में जो है वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर कह सकते हैं दो हवाई जहाजों ने या फिर आतंकियों ने जो है हमला किया था। क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने है, ईमेल का अर्थ क्या होता है? What is the meaning of email? Email की फुल फॉर्म आपके पूछी हुई है, ऑप्शन आपके सामने है electronic mail, ecologic mail, easy mail या फिर इलेक्ट्रिक बेल। तो ईमेल की फुल फॉर्म क्या होती है? ईमेल, मेल तो आपको पता है, ठीक है। ई क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक, ये इलेक्ट्रॉनिक मेल होती है, तो जिसे हम कह सकते हैं ईमेल शॉर्ट फॉर्म में। ऑप्शन नंबर ए जो जो भी बता रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक मेल, इसका बिल्कुल राइट आंसर रह जाएगा।
क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने, डुरंड कप किस खेल से संबंधित है? With which game is Durand Cup associated? Option आपके सामने है, ऑप्शन माफ कीजिएगा हिंदी में आपके टाइप हुए हैं। फुटबॉल, फुटबॉल पर आपको बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फुटबॉल से संबंधित है, बैडमिंटन से आपका संबंधित है, क्रिकेट से आपका संबंधित है या फिर टेनिस से आपका संबंधित है। जल्दी से बताइए डुरंड कप किस खेल से संबंधित है? बिल्कुल सही दोस्तों, किससे संबंधित है? फुटबॉल से आपका संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर आपका रहेगा। क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने है, मुगल वंश की स्थापना किसने करी थी? Who was the founder of the Mughal dynasty? Mughal वंश की स्थापना किसने करी थी? ऑप्शन सुनिएगा, हुमायूं, बाबर, जहांगीर या फिर अकबर। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है आपको। कोई भी एग्जाम आएगा आपका जीडी का हो, ट्रेडमैन क्लर्क का हो, हो सकता है कि मुगल वंश से स्पेशली ट्रेडमैन और जीडी में एक क्वेश्चन मुगल वंश से आता है, क्योंकि इन्होंने सबसे ज्यादा राज करा था और मोस्ट इंपॉर्टेंट है मुगल वंश से ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मुगल वंश की स्थापना किसने गई थी? बिल्कुल सही दोस्तों, किसने? बाबर द्वारा जो है किसकी स्थापना, मुगल वंश की स्थापना भारत में करी गई थी। क्वेश्चन नंबर छह से पहले वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, अमरनाथ गुफा डैश में स्थित है। Amarnath cave is located in option है आंध्र प्रदेश, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश या फिर उत्तराखंड। जल्दी से बताइए दोस्तों, अमरनाथ गुफाएं कहां पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी जो भी दोस्त बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर आप बता रहे हो। क्वेश्चन नंबर सात आपके सामने है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय डैश में स्थित है। The headquarter of the International High Court of Justice in located in dash Geneva, Rome, Vienna या फिर हेग। इंटरनेशनल कोर्ट का मुख्यालय हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? द हेग नीदरलैंड में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी जो भी दोस्त बता रहे हैं द हेग नीदरलैंड बिल्कुल राइट आंसर आपका रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने है, बिहार राज्य से डैश राज्य बनाया गया है। Dash state was the carved out of Bihar state. Option आपके सामने है उत्तराखंड, झारखंड, छत्तीसगढ़ या फिर कालाहाड़ी। तो कालाहाड़ी से ऑप्शन में कट जाता है, कालाहाड़ी कोई राज्य है नहीं। उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड हिमाचल के साथ लगता है, बिहार के साथ तो इसका लगता भी होगा, पर बिहार के साथ कोई भी इसकी ताल्लुकात नहीं होता, क्योंकि उत्तराखंड जो है एक पहाड़ी इलाका है, हिमाचल हिमाचली पहाड़ी इलाका है, तो उत्तराखंड बिहार से तो उत्तराखंड हो नहीं सकता। बचा कौन? छत्तीसगढ़ और झारखंड। क्या राइट आंसर रहेगा? बिल्कुल से दोस्तों झारखंड, ऑप्शन नंबर बी दो दोस्त भी दो भी दोस्त बता रहे हैं, बिल्कुल राइट आंसर आप बता रहे हो। क्या झारखंड इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है, निम्न में से किस भारतीय राज्य ने निर्वाचन विभाग ने व्यक्त मतदाताओं के द्वारा सबसे बड़ा मानवीय निशान स्थापित करने के लिए इसे लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में दर्ज करवाया था। किसमें करवाया था? लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में इसे दर्ज, दर्ज करवाया था। ये आपका वर्ल्ड रिकॉर्ड बना था। कौन सा ऐसा राज्य था? मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा या फिर मणिपुर। तो निम्न में से किस राज्य द्वारा जो है, किसके द्वारा निर्वाचन विभाग ने व्यक्त मतदाताओं के द्वारा, ठीक है, एडल्ट जो होते हैं यानी यंग जो होते हैं, ठीक है, युवा कर लीजिएगा, युवा मतदाताओं के द्वारा सबसे बड़ा मानवीय निशान स्थापित करने के लिए लिम्का बुक में दर्ज करवाया था। मेघालय ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही दोस्तों, Meghalaya option number B right answer रहेगा। अब याद रखना है एग्जाम में करंट के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, पर बिल्कुल करंट के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। एक साल से दो साल या तीन साल ले लो, दो से तीन साल, ठीक है, दो से तीन साल के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। और यह जैसे याद रखना है आज आपका एग्जाम है तो एक महीने का, एक महीने पहले का करंट अफेयर आपसे क्वेश्चन नहीं पूछेगा। क्वेश्चन नंबर दस से पहले वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी सभी दोस्त वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, कन्याकुमारी कौन से राज्य में स्थित है? In which state Kanyakumari is located? Option है आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल या फिर ओडिशा। जल्दी से बताइए कन्याकुमारी कौन से राज्य में स्थित है, कहां पर स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है। बिल्कुल सही दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी तमिलनाडु, जो भी दोस्त बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर आप बता रहे हो। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपके सामने है, कौन सा देश सबसे अधिक मात्रा में गैस का उत्पादन करता है? Which country produce the largest amount of gas? ये क्वेश्चन आपका सेम जो है मिर्जा मुजफ्फरपुर का क्वेश्चन में पूछा गया था और सेम क्वेश्चन आपका यहां पर बताया गया नहीं है। नेचुरल गैस है या कोई और गैस है, तो सबसे अधिक मात्रा में उत्पादन कौन सा देश करता है? नेचुरल गैस का आपको बताना है। और क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रहेगा। यहां पर दो ऑप्शन बता देता हूं, सऊदी अरब और ईरान नहीं होगा, अमेरिका और रशिया में एक आंसर आपका होगा। तो कमेंट बॉक्स में जरूर आपको दोस्तों बताना है। क्वेश्चन नंबर बारह आपके सामने है, निम्न में से किस देश ने तमिल भाषा को एक आधिकारिक भाषा का दर्जा दे रखा है? Which of the following country has Tamil as one of its officially language? Option आपके सामने सिंगापुर, मॉरिशस, मालदीव या फिर इंडोनेशिया। चलिए जल्दी से बताइए निम्न में से किस देश ने तमिल को अपनी आधिकारिक भाषा यानी ऑफिशियली लैंग्वेज बना के रखा हुआ है? सिंगापुर, ऑप्शन नंबर ए जो भी दोस्त बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। और याद रखिएगा सिंगापुर के साथ साथ कौन आपका जो अभी है कंगाल हो चुका है, कौन सा देश? श्रीलंका। श्रीलंका जो है, श्रीलंका में भी जो है इसने, या फिर कह सकते हैं श्रीलंका देश ने जो है तमिल भाषा को एक आधिकारिक भाषा बना रखा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, आमतौर पर कंप्यूटर चिप डैश द्वारा बनाई जाती है। Generally computer chip is made by सोना, सिलिकॉन, शीशा या फिर क्रोमियम। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या रहेगा। और याद रखना ताइवान में, ठीक है, ताइवान का इशू करंट में चला हुआ है और ताइवान को, ठीक है, ताइवान जो है सेवेंटी परसेंट जो चिप होती है या सिलिकॉन जो होता है, ठीक है, कंप्यूटर की जितनी भी चिप होती है या फिर सिलिकॉन की जो होती है सबसे अधिक मात्रा करता है और चिप का सेवेंटी परसेंट जो है कहां से आता है, ताइवान से आता है। तो अमेरिका भी इसे सपोर्ट कर रहा है और बहुत सारे देश इसे सपोर्ट कर रहे हैं। तो सिलिकॉन ऑप्शन नंबर बीस का राइट रहेगा। आमतौर पर कंप्यूटर चिप, चाहे ये देखो ये मेरा फ़ोन है जो मैं टैब से वीडियो बना रहा हूँ, चाहे मेरा लैपी हो, चाहे मेरा ठीक है जो मेरे पास स्मार्ट वॉच होगी, चाहे वो हो, चाहे आपका छोटे से छोटा डिवाइस भी हो, वो चिप के बिना, ठीक है, कंप्यूटर चिप या फिर सिलिकॉन चिप के बिना नहीं काम करेगा। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और करंट का जो इशू है उसे भी आपको थोड़ा देखते रहना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ग्रीन इंडेक्स डैश के द्वारा विकसित किया गया है। Green index has been we developed by, option आपके सामने विश्व बैंक, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम या फिर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया या फिर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। ठीक है, पढ़ लिया पढ़ लिया जल्दी से। तो ग्रीन इंडेक्स जो होता है ये किसके द्वारा बनाया जाता है? ये बनाया जाता है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम यानी संयुक्त राष्ट्रीय पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा बनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो भी दोस्त बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर आप बता रहे हो। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, गोल्फ खिलाड़ी विजय सिंह किस देश के नागरिक हैं? Golf player Vijay Singh is a citizen of which country? Option है फिजी, अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम या फिर भारत। अगर आप ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नहीं ना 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 ना, ऑप्शन नंबर डी राइट नहीं रहेगा। ऑप्शन नंबर ए फिजी, इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। ये फिजी देश से रहते हैं, नाम पर ध्यान नहीं देना है, ठीक है, थोड़ा सा सर्च आपको करना है। नेक्स्ट आपका रहेगा सेक्शन बी, और याद रखिएगा मैंने टारगेट नहीं दिया था, जल्दी से बताइए जीके के पंद्रह क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आपके राइट थे। टारगेट मार्क ही चलते हैं, टारगेट आपका होना चाहिए थर्टी प्लस का। नेक्स्ट आपके रीजनिंग के क्वेश्चन है, सेक्शन बी रहेगा। यहां पर आपका सिंपल से क्वेश्चन है, जल्दी से करवाऊंगा। पहला क्वेश्चन है गुनगुना गर्म। गुनगुना क्या होता है? एक गुनगुना होता है, ठीक है, गुनगुना पानी, गुनगुना यानी थोड़ा हल्का सा गर्म, हल्का सा गर्म। सिसकना, सिसकना कहते हैं, जैसे मैं रो रहा हूँ, ये क्या हो रहा है, ठीक है, ये ठीक है, मैं रो रहा हूँ तो हल्का हल्का सिसक रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ, सिसक रहा हूँ। तो ध्यान से देखिएगा, स्माइल, चिल्लाना, स्माइल होगा नहीं, चिल्लाना भी नहीं होगा, शांति यानी पीस, शांत बैठा हो, ये भी नहीं होगा। बचा क्या, बिलाप। बिलाप करना यानी एक टाइप से हिंदी, शुद्ध हिंदी में कहलाते हैं रोने को, ठीक है, चिल्ला चिल्ला के रो रहा है, चिल्ला चिल्ला के, इसे कहते हैं बिलाप। तो ऑप्शन नंबर डी विलाप को एक टाइप से आप दुख भी कह सकते हो, रोना भी कह सकते हो, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका करा हुआ है, तो इसके लिए कोड यूज हो रहा है, अर्थ के लिए कोड यूज हो रहा है, तो आपको P E A R L के लिए, तो पी के लिए यहाँ दो यूज हो रहा है, ठीक है। ई के लिए क्या, ई के लिए चार यूज हो रहा है, ए के लिए एक यूज हो रहा है, आर बचा, आर कहाँ पर है, आर आपका अर्थ में है, आर के लिए पांच यूज हो रहा है, और बचा एल, एल कहाँ, एल यहाँ है तीन, ठीक है, एल के लिए तीन, चौबीस एक पाँच तीन, चौबीस एक पाँच तीन ऑप्शन नंबर बी में है, तो ऑप्शन नंबर बी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट रहेगा। सिंपल था क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, सूर्य जो है प्रकाश से संबंधित है, शिक्षक संबंधित होगा। सूर्य क्या देता है, सूर्य हमें प्रकाश देता है। शिक्षक जो टीचर होता है हमें क्या देता है, छात्र देता है, बिल्कुल नहीं। विद्यालय देता है, नहीं, विद्यालय तो काम होता है जिसका सरकार का काम है विद्यालय का, ठीक है। कक्षा का कमरा नहीं, ये तो स्कूल में आपका जाता है, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, स्कूल, स्कूल में क्या आता है, कक्षा के कमरे, कमरे में आपके क्या आते हैं, छात्र आते हैं, पर एजुकेशन जो होती है कौन देता है, टीचर हमें देता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट रहेगा। मैं भी आपको शिक्षा दे रहा हूँ, पर याद रखिएगा मैं टीचर में नहीं आता, क्योंकि मैं भी सीख रहा हूँ तभी आपको सिखा रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ध्यान से देखिएगा, सात नौ सत्रह उन्नीस सताईस उनतीस और डैश आपको देखना है। ध्यान से देखिएगा, नौ सत्ताईस उनतीस सत्ताईस उनतीस, ठीक है। यहाँ कितने का गैप है, प्लस दो हो रहा है। नेक्स्ट देखोगे तो प्लस आठ हो रहा है, कितना हो गया, कितना हो गया, चार गुना हो गया। फिर देखोगे दो हो रहा है, फिर देखोगे कितना हो रहा है, आठ हो रहा है, यहाँ भी चार गुना हो गया। यानी पैटर्न का चला हुआ है, पहले दो प्लस हो रहे हैं, फिर आठ प्लस हो रहे हैं, फिर दो प्लस हो रहे हैं, फिर क्या होंगे, फिर आठ प्लस होंगे, कितने, आठ प्लस होंगे। उनतालीस में आठ प्लस करोगे, जल्दी से बताओ, उनतालीस में आठ प्लस करोगे कितना होता है, कितना होता है, जल्दी से बताइए कितना होता है, सैंतीस होता है। और सैंतीस में प्लस दो करोगे कितना, उनतालीस होता है। तो सैंतीस उनतालीस क्या, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर आपका रहेगा। और वीडियो को दोस्तों लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ए बी सी और ई पांच व्यक्ति हैं, यहां पर ध्यान लिखना है, जल्दी से लिख लेना है, ए बी सी डी और ई, ये पांच व्यक्ति हैं। ए बी से छोटा है, ए जो है बी से छोटा है, मान लेते हैं ए इतना है तो बी कितना है, इससे छोटा है, ठीक है, लेकिन ई से लंबा है, पर ई से लंबा है, बोलता क्या है, ई से लंबा है, पर ए जो है, ए जो है बी से छोटा है पर ई से लंबा है, तो मान लेते हैं ए कितना है, ई जो है इतना है और बी ए आपका बड़ा है। यानी पहले कंडीशन जो आ रही है, सबसे छोटा ई है, उससे बड़ा ए है और उससे बड़ा बी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं कि सी सबसे लंबा है, सी जो है सबसे लंबा है, तो सी आपका यहाँ पर आ गया। अब बोलता है कि डी बी से छोटा है, डी जो है, ये डी जो है बी से छोटा है, बी से छोटा पर ए से लंबा है, यानी ए आपका यहाँ पर बन रहा है, ठीक है, ए आपका यहाँ पर बन रहा है, तो बी आपका यहां पर बन रहा है, बोलता है ए से बड़ा है पर बी से छोटा है। अब इसे बढ़ाते हैं, ये ए से तो बड़ा हो गया पर बी से आपको क्या करना है, बी से आपको कम करना है। अब आपकी इक्वेशन जो है पूरी होगी ए बी सी ई की, ठीक है। अब बोलता है कि वह व्यक्ति कौन है जिससे दो व्यक्ति लंबे हैं और दो व्यक्ति छोटे हैं। सबसे पहले ये दो बड़े हैं और सबसे छोटे कौन है, सबसे छोटा ई है और ई से छोटा कौन है, ए है। माफ करिए, ई सबसे छोटा है और ई से सबसे बड़ा है, ठीक है, ई से बड़ा है ए, तो बचा कौन, डी। तो डी से जो है, डी से छोटे हैं ए और ई और डी से बड़े हैं बी और सी। तो बीच वाला कौन है, ये नंबर तीन वाला पूछा हुआ है डी, तो डी यहां पर ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन सेक्शन सी साइंस के टारगेट अभी दे देता हूं। टारगेट आपके लिए रहेगा बारह क्वेश्चन का। बारह क्वेश्चन का क्यों देना, पर ध्यान से आपको देखोगे तो क्वेश्चन के थोड़ा लेवल सा हार्ड है। पहला क्वेश्चन आपके सामने, वातावरण में ऑक्सीजन की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? What is the percentage of oxygen in the atmosphere? तैतीस पॉइंट तैतीस, पच्चीस, इक्कीस या फिर तीस। कितनी होती है? बीस पॉइंट नाइन आपकी होती है। और मैक्सिमम किसे जोड़ते हैं? मैक्सिमम इसे इक्कीस परसेंट जोड़ते हैं। बिल्कुल सही दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी जो भी दोस्त बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर आप बता रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर बाईस आपके सामने है, बादल कैसे बनते हैं? How are cloud form? Option बाष्प से, नमक से, मिट्टी से या फिर चीनी से। बादल जो होते हैं किसके कारण बनते हैं? पानी क्या होगा, बाष्प में बदलेगा, बाष्प में बदलेगा और क्या बन जाएंगे आपके बादल बन जाएंगे। तो पेपर, वेपर या फिर बाष्प, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस आपके सामने, क्वेश्चन नंबर तेईस है, दो या दो से अधिक तत्व रासायनिक प्रक्रिया से जोड़कर एक डैश बनाते हैं। दो से दो, ठीक है, दो या दो से अधिक तत्व जो है रासायनिक प्रक्रिया से मिलने पर, ठीक है, मिलने पर क्या बनाते हैं? जलवत्व, मिश्रण, सोठ या फिर माफ कीजिए ठोस या फिर यौगिक तत्व। क्या कहते हैं? जब भी दो या दो से अधिक तत्व आपके रासायनिक तत्व प्रक्रिया करेंगे तो उसे क्या कहते हैं? कंपाउंड एलिमेंट कहते हैं, यौगिक तत्व आपके कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस आपके सामने, बहुत से लवण वातावरण में पानी यानी नमी को सोखते हैं, यह गुण डैश कहलाता है। यानी वातावरण में नमी को सोखते हैं उसे प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? डिहाइड्रेशन, हाइड्रेशन, क्रिस्टलाइजेशन या फिर डेलिक्वेसेंस। डेलिक्वेसेंस जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या रहेगा। जब भी वातावरण में नमी होगी उसे सोखेंगे, उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे डिलिक्वेसेंस। क्या कहेंगे? डिलिक्वेसेंस। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों राइट रहेगा।
क्वेश्चन नंबर 25 आपके सामने, मानव शरीर में घेंघा डैश की कमी के कारण होता है। Goitre in the human body is caused by deficiency of copper, oxygen, iron या फिर आयोडीन। जल्दी से बताइए, मानव शरीर में घेंघा नामक रोग किसके कारण होता है? बिल्कुल सही दोस्तों, आयोडीन की कमी के कारण होता है। ऑप्शन नंबर क्या? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने, निम्न में से आदर्श धातु कौन सी है? Among the following which is a noble metal. Option noble gas तो आपने सुना होगा, ठीक है, नोबल गैस तो सुना होगा, नोबल मेटल बताइए कौन सी? तांबा, लोहा, जस्ता या फिर माफ करिए इस्पात या फिर सोना। अब आपसे नोबल मेटल पूछेगा तो दो नोबल मेटल आपको याद रखनी है आपकी कौन सी, एक तो आपकी सोना यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट रहेगा, दूसरी आपकी क्या, प्लेटिनम। क्या? प्लेटिनम। प्लेटिनम, ये दो जो होती है महत्वपूर्ण आपकी नोबल मेटल होती हैं। आपको बताना है टोटल नोबल गैसें कितनी आपकी होती हैं। जल्दी से कमेंट बॉक्स में राइट आंसर दोस्तों बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 27 आपके सामने, डेसिबल किसकी इकाई होती है? Decibel is the unit of but ध्वनि की तीव्रता, बिजली की, ऊर्जा की या फिर प्रकाश की गति की। Decibel is the unit of किसकी यूनिट होती है? साउंड इंडस्ट्री या फिर ध्वनि की तीव्रता की यूनिट होती है। बिल्कुल सही दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए ध्वनि की तीव्रता की इकाई होती है डेसिबल। क्वेश्चन नंबर 28 आपके सामने, विद्युत प्रतिरोध मापने की इकाई क्या होती है? What is the unit of measurement of electric resistance. विद्युत प्रतिरोध सीधा पूछता है, प्रतिरोध यानी रेजिस्टेंस की इकाई क्या होती है? ऑप्शन आपके सामने है, तो क्या होती है? ओहम होती है। ऑप्शन नंबर बी ओहम इसका राइट आंसर रहेगा। क्या होती है? रेजिस्टेंस की यूनिट आपकी ओहम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, एड्स निम्न में से किसके कारण होता है? एड्स नामक बीमारी किसके कारण होती है? फंगी, वायरस, बैक्टीरिया या फिर प्रोटोजोआ। और जल्दी से बताइए एड्स की फुल फॉर्म क्या होती है? तो एड्स किसके कारण होता है? वायरस से कारण होता है। किसके कारण? वायरस के कारण होता है। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों बिल्कुल राइट आंसर आपका रहेगा। क्वेश्चन नंबर 30 है, कागज डैश से बनता है। Paper is prepared from, option है इथेन, शुगर, सेल्यूलोज या फिर यूरिया। किसके कारण बनता है? जल्दी से बताइए। पेपर या फिर कागज जो आपका होता है किसके कारण बनता है? सेल्यूलोज के कारण बनता है। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 31 आपके सामने है, विटामिन डैश खट्टे फलों में अधिक मात्रा में पाया जाता है। Vitamin dash is found in absent in citrus fruit. Option vitamin D, vitamin C, vitamin B या फिर विटामिन ए। तो विटामिन सी जो होता है किसमें पाया जाता है? खट्टे फलों में पाया जाता है। तो option number B vitamin C जो है खट्टे फलों में अधिक मात्रा में पाया जाता है और सबसे अधिक किसमें? आंवले में पाया जाता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा जाता है, संतरे में पाया जाता है। और उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं करा दोस्तों, जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। क्वेश्चन आपके सामने, मच्छर से फैलने वाली बीमारी है dash is a disease spread by mosquito. Option है ब्लड फ्लू, मलेरिया, एड्स या फिर पीलिया। जल्दी से बताइए मच्छरों से कौन सी बीमारी फैलती है? मलेरिया नामक बीमारी किससे? बिल्कुल सही दोस्तों, मच्छरों द्वारा फैलती है। क्वेश्चन नंबर 33 है, हरित क्रांति डैश के उत्पादन से संबंधित है। Green revolution is related to the production, production of dash, production of milk, production of jute, production of coffee या फिर प्रोडक्शन ऑफ वीट्स, यानी गेहूं के उत्पादन के लिए। तो हरी क्रांति जो है ये किससे संबंधित थी आपकी? हरी क्रांति आपकी गेहूं के उत्पादन से संबंधित थी। Option number D production of wheat इसका राइट आंसर रहेगा, option number D. Question number 34 आपके सामने है, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? How long does it take for sunlight to reach the earth? Option है 6 मिनट 20 सेकंड, 5 मिनट 20 सेकंड, 4 मिनट 20 सेकंड या फिर 8 मिनट 20 सेकंड। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? 8 मिनट 20 सेकंड लगते हैं। ऑप्शन नंबर डी 8 मिनट 20 सेकंड इसका राइट आंसर रहेगा। लास्ट क्वेश्चन आपका साइंस का, मोमबत्ती का जलना किसके कारण या फिर कौन सी प्रक्रिया आपकी होती है? जैविक प्रक्रिया, बायोलॉजिकल चेंज, भौतिक और रासायनिक यानी फिजिकल और केमिकल, भौतिक प्रक्रिया या फिर रासायनिक परिवर्तन। मोमबत्ती का जलना कौन सी प्रक्रिया होती है? तो भौतिक और रासायनिक दोनों प्रक्रिया आपकी होती हैं। Option number B both physical and chemical change होते हैं आपकी मोमबत्ती के जलने से। जल्दी से बताइए जनरल साइंस के कितने क्वेश्चन आपके राइट थे। तो दोस्तों मैंने कैमरा हटा लिया है, अब चेक करते हैं मैथमेटिक्स के क्वेश्चन को। तो मैथमेटिक्स में आपके लिए टारगेट रहेगा बारह क्वेश्चन का। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, ए किसी काम को कितने दिन में, ए किसी काम को दस दिन में करता है, बी पंद्रह दिन में करता है। कितना? बी पंद्रह दिन में करता है। यदि दोनों मिलकर उसी कार्य को करते हैं तो बताइए कार्य कितने दिन में होगा। दोनों का टोटल कार्य कितना आ जाएगा? तीस आ जाएगा। एक दिन में करेगा तीन कार्य, बी करेगा दो कार्य। टोटल कार्य एक दिन का कितना? पाँच, ठीक है, एक दिन का, और टोटल कार्य आपके पास तीस है तो पाँच बटा तीस कर और तीस बटा पाँच कर दो, टोटल कार्य कितने दिन में हो जाएगा? छः दिन में आपका हो जाएगा। तो छः दिन क्या, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आ रहेगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस आपके सामने, ए और एक और बत्तीस के बीच सभी विषम संख्याओं का योग क्या होगा? एक से लेकर बत्तीस तक विषम संख्या, एक से क्या होगी? एक हो गई, तीन हो गई, पाँच होगी, इसी तरह जो है बत्तीस तक। बत्तीस आपकी क्या होती है? बत्तीस आपकी विषम संख्या नहीं होती है, तो बत्तीस से पीछे लो इकतीस, इकतीस क्या होती है? इकतीस आपकी विषम संख्याएं होती हैं। और एक से लेकर इकतीस तक आपकी कितनी विषम संख्याएं होती हैं? जल्दी से बताओ कितनी होती हैं? सोलह विषम संख्याएं आपकी होती हैं। और यहाँ पर विषम संख्याओं का फॉर्मूला होता है, विषम संख्या का योग जब भी निकालना होता है तो एन स्क्वायर आपका आता है, यानी एन आपका क्या होगा? टोटल नंबर, टोटल नंबर ऑफ क्या, टोटल नंबर ऑफ विषम संख्या, टोटल नंबर ऑफ विषम संख्या कितनी है? सोलह, तो सोलह का स्क्वायर कितना होता है? दो सौ छप्पन। ऑप्शन नंबर कौन? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आ रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने क्वेश्चन नंबर अट्ठतीस आपके सामने बोलता है, ध्यान से पढ़िए और राइट आंसर बताइएगा। एक हजार चार सौ उनचास को एक बटा छः अनुपात एक बटा तीन अनुपात एक बटा दस अनुपात में विभाजित करो। पास आपको कुछ नहीं करा है, बोलता है माना कि ए अनुपात बी अनुपात सी हमारे पास क्या है, एक बटा छः अनुपात में, एक बटा तीन अनुपात में और एक बटा दस अनुपात में, ठीक है। इसे सॉल्व करो, आपके पास ए बी और सी निकल जाएंगे। सबसे पहले इन तीनों का एलसीएम लो, तो तीनों का एलसीएम कितना आएगा? तीस आपका आएगा। अब तीस एलसीएम आएगा, याद रखें यहाँ अनुपात है तो क्या होगा, ये हो जाएगा एक बटा छः मल्टीप्लाई, जो एलसीएम होगा उसे मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, ऊपर, यानी मल्टीप्लाई आपको करना है तीस से। ये पहला अनुपात आ गया। अब दूसरा अनुपात की इसी तरह करो, तीन अनुपात मल्टी मल्टीप्लाई तीस, और तीसरा अनुपात है एक बटा दस मल्टीप्लाई तीस, छः पचे तीस होता है यानी पाँच आ गया, दस से कटा कितना आ गया दस, तीन से कटा दस आ गया, और ये जीरो से जीरो कटा कितना आ गया तीन आ गया। तो एक अनुपात बी अनुपात सी, यानी आपके पास ए बी और सी याद होगी। तो आपको किसको बांटना है, चौदह सौ उनचास को बांटना है किस तरह से इन सभी में। तो क्या करना है, आपके पास टोटल योग दिया हुआ संख्या का वो कितना है चौदह सौ उनचास है। अनुपातों का योग निकाल दो, कितना आ जाएगा दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह तीन कितने अट्ठारह, अट्ठारह से मल्टीप्लाई करो कितने को, जल्दी से करो, अट्ठारह को मल्टीप्लाई करो कितने से, भाग करो जल्दी से चौदह सौ उनचास से, तो आपके पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, आपके पास एक अनुपात की वैल्यू आ जाएगी। कितने की, एक अनुपात की वैल्यू आ जाएगी। अब इसे मैं सॉल्व करके नहीं बताऊंगा, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या आएगा। तो एक अनुपात की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अस्सी पॉइंट पाँच, कितनी अस्सी पॉइंट पाँच आ जाएगी। तो एक अनुपात की वैल्यू कितनी थी, अब यहाँ पर ठीक है याद रखो ए बी और सी, पाँच दस और तीन, मल्टीप्लाई करो अस्सी को पाँच से, अस्सी को पाँच से मल्टीप्लाई करो कितना आ जाएगा, पाँच पंजे पच्चीस आपका आ जाएगा, जीरो कैरी आ जाएगा, पाँच पंजे पच्चीस, ठीक है। फिर आपका कितना आ जाएगा, फिर काटोगे कितना, जल्दी से बताओ कितना आएगा, कितना आएगा चार सौ दो पॉइंट पचास, ठीक है। ये तो एक के अनुपात की वैल्यू है जो कि ऑप्शन नंबर दे दिया हुआ है। उसी तरह आप दूसरे का भी निकालो, तीसरे का भी निकालो, क्योंकि अस्सी पॉइंट पचास को मल्टीप्लाई करोगे सीधा सौ से तो पॉइंट से ये पॉइंट कट जाएगा, कितना आठ सौ पाँच आ जाएगा। तो आपके पास राइट आंसर कंफर्म हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन बोलता है, एक वाई किसी यात्रा को 48 घंटे अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से 9 घंटे में पूरा करती है तो 6 घंटे में पूरा करने के लिए बाइक की गति क्या होनी चाहिए। यानी स्पीड आपके पास 48 घंटा, ठीक है, 48 किलोमीटर प्रति घंटा, जो कि 9 घंटे में कोई दूरी है, ठीक है, किसी भी दूरी तक पहुंच जाता है, पर उसे जो है उसे जो है अब 6 घंटे में पहुंचना है, 6 घंटे में पहुंचना है तो कितनी स्पीड उसकी होनी चाहिए। सबसे पहले जो है आपको क्या निकालना है, सबसे पहले आपको कुछ नहीं निकालना, आपके पास स्पीड है, टाइम आपके पास दिया हुआ है, टोटल टोटल क्या, टोटल दूरी निकाल लो तो 48 मल्टीप्लाई 9 करोगे, आठ नौ अठे कितने होते हैं बहत्तर होते हैं, सात कैरी नौ चौके छत्तीस, छत्तीस सात, छत्तीस सात कितने होते हैं जल्दी से बताओ, छत्तीस सात कितने होते हैं, छत्तीस सात कितने होते हैं जल्दी से बताओ, छत्तीस सात कितने, तरतालीस आपका हो गया कितने चार सौ बत्तीस, चार सौ बत्तीस उसने दूरी की, कितनी 432 किलोमीटर उसने टोटल दूरी की 9 घंटे में। अब ये दूरी जो है 6 घंटे में आपको दूर करनी है, कितनी 432 किलोमीटर दूरी है आपको 6 घंटे में कितनी करनी है, तय करनी है। तो 432 बटा छः कर दो, कितने से कट जाएगी सात छः बतालीस, एक कैरी छः दूनी बारह, कितने बहत्तर घंटे में ये दूरी जो है बहत्तर घंटे प्रति किलोमीटर, ठीक है, ये कितनी जो हो जाएगी, यानी उसकी स्पीड क्या हो जाएगी छः घंटे में, छः घंटे में उसे पहुंचना होगा 432 किलोमीटर, तो उसकी स्पीड होनी चाहिए बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में आपकी दिया गया। क्वेश्चन नंबर चालीस आपके सामने है, राम ने एक साइकिल 1500 में खरीदी, 1000 में बेच दी, तो राम को कितने प्रतिशत की हानि हुई। 1500 की चीज थी, एक हज़ार में बेच दी, पाँच सौ की हानि, पाँच सौ की हानि बटा क्रय मूल्य कितना, क्रय मूल्य कितना है पंद्रह सौ रुपये, गुणा सौ कर दो, आपके पास हानि प्रतिशत निकल गया। दो जीरो से दो कटी, तीन से कटा तीन, तीन से काटोगे कितना तैतीस से ही तैतीस तैतीस आपका आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पाँच प्रतिशत वार्षिक के हिसाब से तीन वर्ष में साधारण ब्याज 180 हो तो मूलधन कितना होगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, साधारण ब्याज 180 है, पी आपको ज्ञात करना है, टाइम आपके पास तीन है और आर दर जो है आपके पास पाँच प्रतिशत है, बटा कितना हो जाएगा, बटा आपके पास सौ हो जाएगा। तो दूसरे साल ले जाओगे, ठीक है, जल्दी से करो। पी आपका कितना आ जाएगा, पी आ जाएगा एक सौ अस्सी गुणा सौ बटा तीन गुणा पाँच, पाँच से काटो साठ आ गया, साठ से काटोगे तो बारह, बारह बजे कितने होते हैं साठ होते हैं, तो पी कितने आपके पास आ गया बारह सौ रुपये। कितना पी आपके पास बारह सौ आ गया, यानी उस वस्तु का मूल्य कितना होगा, यानी मूलधन कितना होगा बारह सौ रुपये होगा। ऑप्शन नंबर बी इसका पर का राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करिएगा, अंडर रूट तीन सौ चौबीस प्लस अंडर रूट चार सौ चौरासी, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या आएगा। मैंने आपको पहले बोला हुआ, ठीक है, ग्यारह से लेकर तीस तक नहीं तो चालीस तक जो है स्क्वायर रूट याद कर लो। सबसे पहले बात करते हैं ग्यारह का स्क्वायर होता है एक सौ इक्कीस, बारह का एक सौ चौतालीस, तेरह का एक सौ उनहत्तर, चौदह का एक सौ छियानवे, पंद्रह का दो सौ पच्चीस, सोलह का दो सौ छप्पन, सत्रह का दो सौ उनानवे, अठारह का कितना होता है, अठारह का तीन सौ चौबीस, तो ये आपका अठारह आ गया, ठीक है, स्क्वायर रूट खोला आपने। अब अठारह के बाद बढ़ते हैं तो अठारह के बाद उन्नीस तीन सौ इक्यानवे, बीस का चार सौ, इक्कीस का चार सौ इकतालीस, बाईस का चार सौ चौरासी, कितना बाईस का चार सौ चौरासी, यानी ये काटा तो बारह सौ चौरासी, ये काटा तो अठारह, और अट्ठारह प्लस बाईस कितने होते हैं, अठारह प्लस बाईस कितने चालीस आपके हो गया, ऑप्शन नंबर सी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो सप्ताह और छह दिन में कितने घंटे होते हैं। दो सप्ताह आपके चौदह दिन प्लस छह दिन प्लस कितने बीस दिन, बीस दिन मल्टीप्लाई कितने एक घंटे में, एक घंटे यानी एक दिन में कितने घंटे होते हैं, कितने चौबीस घंटे आपके होते हैं। तो जीरो कैरी आ गया, दो चौके आठ होते हैं, दो दूनी चार होते हैं, कितने चार सौ अस्सी घंटे आपके होते हैं दो सप्ताह छः दिन में। वीडियो को लाइक नहीं करा जल्दी से दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौतालीस आपके सामने सिंपल सा क्वेश्चन है। गैप देखिए नौ तेरह इक्कीस सैंतीस उनतालीस तीन सौ चौबीस और दो सौ इकसठ। नौ और तेरह में कितने का गैप है, आठ का गैप है, बिल्कुल सही।
तेरह और इक्कीस में कितने का गैप है, आठ का गैप है, बिल्कुल सही। फिर देखोगे इक्कीस और सत्ताईस में कितने का गैप है, सोलह का गैप है, यानी क्या हो रहा है, यहाँ दो मल्टीप्लाई करो दुगना हो गया, आठ मल्टीप्लाई करो दुगना हो गया, नहीं बत्तीस, माफ कीजिए सोलह का दुगना कितना करोगे, बत्तीस करोगे, और बत्तीस प्लस सैंतीस करोगे कितना हो जाता है, कितना हो जाता है जल्दी बताओ, उनहत्तर आपका हो जाता है, यानी ये भी करेक्ट है। अब आगे क्या हुआ, दो से मल्टीप्लाई करो कितना आएगा, यह आ जाएगा छः और यार चौंसठ, और उनहत्तर प्लस चौंसठ आपके कितने होते हैं, नौ चार तेरह, छः छः बारह, एक तेरह, कितना एक सौ तेईस तैतीस आपका एक सौ तैतीस होता है, पर यहाँ पर तो एक सौ बत्तीस है, तो करेक्ट इसमें क्या रहेगा, यानी गलत क्या रहेगा, एक सौ बत्तीस की जगह एक सौ तैतीस आपका आएगा, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आ रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, यदि तीन एक्स प्लस दस बराबर है बावन हो तो एक्स का मान क्या होगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, three x plus ten fifty two, three x बराबर है फिफ्टी टू माइनस टेन कितना, forty two, x equal to forty two बटा तीन, तीन एकम तीन कट गया, एक आंसर आ गया चार तिया बारह, एक्स कितना आ गया, एक्स आपके पास चौदह आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सात सौ अट्ठाईस रुपये का पांच वर्ष में साधारण ब्याज दो सौ सत्ताईस पॉइंट पचास रुपये हो तो वार्षिक दर कितनी होगी। साधारण ब्याज कितना, दो सौ सत्ताईस पॉइंट पचास, पी आपके पास दिया हुआ है कितना है सात सौ अट्ठाईस, मल्टीप्लाई पाँच आपको और आर आपको ज्ञात करना है, और सौ वो नीचे आ गया। अब सौ को दूसरी साइड ले जाओगे तो क्या हो जाएगा, सो यहाँ आपका मल्टीप्लाई हो गया, ठीक है, आर इक्वल टू कितना हो गया, जल्दी से बताओ कितना, सात सौ अट्ठाईस मल्टीप्लाई पाँच। अब पॉइंट हटाओगे, ठीक है, अगर पॉइंट हटाओगे तो कितना हो जाएगा, सौ नीचे मल्टीप्लाई हो जाएगा, सौ से सौ कट गया, ठीक है। अब काटो कितने से कटता है, ठीक है, जल्दी से काटो कितने से आपका कटता है, तो यहाँ पाँच से काट दो, ठीक है, पाँच से काटते हो, पाँच चौके बीस, ठीक है, दो कह रहे पंजे पंजे पच्चीस, ठीक है, पंजे पंजे पच्चीस, फिर से पाँच कैरी आ गया, पंजे पंजे पच्चीस और जीरो, पाँच चौके बीस, ठीक है, माफ कीजिएगा, पाँच चौके बीस कितना आ गया, चार हजार पाँच सौ पचास बटा सात सौ अट्ठाईस। अब यहाँ क्वेश्चन मैं सॉल्व नहीं करूंगा, ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बस आपको कैलकुलेशन करनी है और राइट आंसर बताना है कितना राइट आंसर आपका आता है, और ध्यान से करोगे तो सत्ताईस बजे सात सौ अट्ठाईस बजे आपके कितने होते हैं तीन हज़ार छः सौ चालीस, और सत्ताईस छिके आपके कितने होते हैं सात सौ अट्ठाईस मल्टीप्लाई सात छिके आपके चार हज़ार तीन सौ अट्ठाईस, यानी कितने से कटेगा ये छः से आपका कटेगा, तो छः से काट दोगे तो छः दस पॉइंट छः पॉइंट समथिंग आएगा। ये कमेंट बॉक्स में आपको बताना कितना आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दो एक्स प्लस पाँच बराबर है सात दस है तो y का मान कितना होगा। ये भी सिंपल सा क्वेश्चन है, two y plus five equal to ten, टू वाई इक्वल टू कितना, माफ़ कीजिए टू वाई इक्वल टू कितना पाँच आ जाएगा, ये माइनस में चला जाएगा, और वाई इक्वल टू कितना आ जाएगा टू पॉइंट फाइव, कितना two point five, option number D. Next question, एक घर को ग्यारह सौ रुपये में बेचने पर ए को दस प्रतिशत का लाभ हुआ तो घर का क्रय मूल्य कितना है। क्रय मूल्य का फॉर्मूला क्रय मूल्य यानी C P equal to S P multiply सौ, सौ प्लस माइनस लाभ और हानि। एस पी कितना है ग्यारह सौ रुपये मल्टीप्लाई सौ आपका हो गया, और आपको दस प्रतिशत का लाभ हुआ तो कितना हो जाएगा एक सौ दस नीचे हो जाएगा। जीरो से जीरो काट दो, ग्यारह से कटा कितना दस आ गया, और दस को मल्टीप्लाई करो कितना एक हज़ार आपका आ गया। यहाँ पर सिंपल भी निकाल सकते होगे, ठीक है। आपका एक हज़ार सौ है तो एक हज़ार का दस प्रतिशत कितना होता है सौ होता है, तो मिला दोगे कितना हो जाएगा ग्यारह सौ हो जाएगा। यहाँ पर क्वेश्चन ये एक सेकंड में भी निकल सकता था, ठीक है। बाकी आपका देखना है आपको किस तरह से आप निकालते हो। बोलता है पाँच छः सात एक एवं उसके उल्टा करने पर प्राप्त संख्या के बीच अंतर क्या होगा। उल्टा कर दो, एक पहले, सात फिर, फिर छः और फिर पाँच, ठीक है। काटो, यहाँ से आपका छः कैरी आ गया, यहाँ पर आपका ग्यारह हो गया, यहाँ से छः बचेगा, यहाँ से जीरो आएगा, फिर से आपका छः है और सात है, यहाँ से चार आएगा, यहाँ कैरी आपका चला जाएगा, और यहाँ से कितना छः तीन नौ हो जाएगा, नौ हो गया, यहाँ पर चार है, यहाँ पर एक है, कट जाएगा कितना तीन आ जाएगा, तो तीन हजार नौ सौ छः इसका राइट आंसर आएगा, ऑप्शन नंबर बी में आपका दिया हुआ है। लास्ट क्वेश्चन आपके सामने, दो संख्या का गुण अनुपात जो है पाँच और छः है, तो उनका महत्तम संवर्तक चार है, ठीक है, उनका एचसीएफ जो है कितना है चार है, तो लघुत्तम संवर्तक क्या होगा। अब याद रखना है पहली संख्या दूसरी संख्या पाँच और छः है। एलसीएम आपके पास क्या होता है, एलसीएम आपके पास चार है। आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है, आपको जो है कुछ नहीं करना है। आपको पता है एलसीएम जो होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है एचसीएफ का। बस आपको ये करना है कि एलसीएम और जो आपके पास पहली संख्या और दूसरी संख्या है इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, पहली संख्या और दूसरी संख्या को मल्टीप्लाई कर दो और चार से फिर से मल्टीप्लाई कर दो। पाँच के तीस होते हैं, तीस मल्टीप्लाई चार कितने कितने कर दोगे एक सौ बीस, तो एलसीएम कितना आ जाएगा, एलसीएम आपके पास कितना आ जाएगा एक सौ बीस आ जाएगा, क्योंकि जो एलसीएम होता है, जो एलसीएम जो होता है, जो माफ़ कीजिए एलसीएम जो होता है ये आपका सबसे लोएस्ट फैक्टर आपका होता है, जो कि कितना आएगा एक सौ बीस आएगा। नहीं सबसे बड़ी संख्या जो आएगी वो एलसीएम आपकी होती है, क्योंकि पहली संख्या और दूसरी संख्या हमने मल्टीप्लाई कर दी, उसे मल्टीप्लाई करा एचसीएफ से, तो आपके पास आंसर आपके पास एलसीएम आ गया। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर रहेगा। जल्दी से बताइए कि 50 में से कितने क्वेश्चन आपके सही थे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और मिलते हैं कोई शानदार वीडियो पे। तब तक के लिए वीडियो देखते रहिए, बाकी अपना ध्यान रखिए, अपने घर वालों का ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।